ओम साई राम, हर हर महादेव। आज का साई संदेश। जीवन है तो उतार चढ़ाव आते रहेंगे, क्योंकि इसी का नाम ज़िंदगी है। जो इंसान जीवन में संघर्ष करता है, वो एक दिन अपने जीवन की जंग ज़रूर जीत लेता है। और जीवन में कैसा भी समय आए, इंसान को कभी निराश नहीं होना चाहिए। सबसे बेहतर आप खुद को जान सकते हैं, आप खुद को समझ सकते हैं, क्योंकि जितना आप खुद को जानते हैं, समझते हैं, कोई दूसरा आपको नहीं जान सकता। सबसे बेहतर आपको पता है कि आप कितने सही हो, कितने गलत हो। लोग आपके लिए सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन सही मायने में सही क्या है, गलत क्या है, ये सिर्फ और सिर्फ आप जानते हैं या वो ईश्वर जानता है। और गलती इंसान से होती है। अगर आपसे कोई भूल हुई है, गलती हुई है, तो आप अपनी गलती को सुधार लीजिए, उससे सबक लीजिए, सीख लीजिए, तो वो आपको बहुत ऊंचाई तक लेकर जाएगी। लेकिन अगर आप जानते हो कि आप बिल्कुल सही हो, तो लोगों के डर से कभी अपना रास्ता ना बदलें, क्योंकि लोग सिर्फ और सिर्फ आपको सलाह दे सकते हैं, लेकिन कोई साथ नहीं देगा। आप थोड़ा सा ऊपर उठकर देखिए तो लोग आपको नीचे गिराने के लिए हज़ार खड़े हो जाएंगे, क्योंकि नहीं चाहता आज के समय में कोई भी कि कोई उनसे बेहतर हो, कोई उनसे ऊपर जाए। लेकिन जब आप जानते हो कि आप बिल्कुल सही हो, तो आप निडर होकर अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ें। पीछे मुड़कर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। जीवन जो गुज़र गया, अच्छा था, बुरा था, जो भी था, जैसा भी था, वो गुज़रा हुआ कल था, वो अब कभी जीवन में दोबारा लौट कर नहीं आएगा। और उस भविष्य की चिंता करने की भी ज़रूरत नहीं है जो अभी आया ही नहीं है। जीना है तो सिर्फ वर्तमान में जियो, निस्वार्थ भाव से अपना कर्म करो, तो आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। आपका हर सपना ज़रूर साकार होगा। क्योंकि जो इंसान जीवन में वक्त से पहले दुखों को देख लेता है, जीवन में बहुत से समझौते कर लेता है, तो वो इंसान इतना मजबूत बन जाता है कि कोई भी परिस्थिति और हालात अब उसे तोड़ नहीं सकते। हम हमेशा अपने से ऊंचे लोगों को देखते हैं, उनके बारे में सोचते हैं, लेकिन कभी उनके संघर्ष को नहीं देखते। इस बात को कभी नहीं समझते कि ये लोग टूट टूट कर ही इतने मजबूत बने हैं। तो आपको भी बिल्कुल ऐसा ही मजबूत बनना है, ना कि कमज़ोर बनना है कि कोई भी आए, किसी की भी बातों से आप टूट कर बिखर जाएं। लोगों का क्या है, जिसे जो कहना है वो कहे।
अगर आज आप कामयाब हो जाते हैं तब भी लोग आपसे ईर्ष्या करेंगे, जलने लगेंगे। लेकिन अगर आप जीवन में नहीं कामयाब होते तब भी आपको ताने दे देकर जीने नहीं देंगे, क्योंकि लोगों का तो काम ही यही है। इसलिए लोगों की चिंता करना छोड़ दो और अपने लक्ष्य की ओर ध्यान केंद्रित करो, क्योंकि अब आपके जीवन में बदलाव शुरू हो चुका है। अब वो समय आ चुका है जब आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। जिस कार्य के लिए बार बार मेहनत की, फिर भी नाकामयाबी हासिल हुई, नहीं बढ़ पाए आगे, लोगों ने मजाक भी उड़ाया, उपहास भी किया और बहुत रुलाया भी, बहुत सताया भी कि तुम नहीं कर पाओगे। लेकिन मन से कभी हार नहीं मानी, क्योंकि खुद पर विश्वास था, अपने बाबा पर विश्वास है कि एक दिन कामयाबी ज़रूर मिलेगी। तो ये अंतिम परीक्षा है। आप अपने जीवन की अंतिम परीक्षा के पड़ाव पर हो। इसके बाद ना कोई परीक्षा होगी, ना कोई इम्तिहान होगा, बस आपकी सफलता होगी, आपकी खुशियाँ होंगी, जो बहुत जल्द आपके जीवन को खुशियों से महका देंगी। अब हर तरफ आपको खुशियाँ ही खुशियाँ नज़र आएंगी, दुख की काली छाया कभी आपको छू भी नहीं पाएगी, क्योंकि अब आपके बाबा का आशीर्वाद आपके साथ है और वो हमेशा आप पर यूं ही बरसता रहेगा। जो कुछ आपसे दूर हो गया है, खो गया है, चला गया है, उसके लिए दुख ना करो, क्योंकि उससे भी ज़्यादा, उससे भी बेहतर बाबा आपको देंगे, जिससे कि आप कभी अपने गुजरे हुए कल को याद भी ना कर पाओगे। इतना अच्छा, इतना सुनहरा भविष्य आपका आने वाला है और वो वक्त आ चुका है। अब एक के बाद एक चमत्कार आप अपने जीवन में देखोगे। बस निस्वार्थ भाव से अपना कर्म करते रहो और लोगों की चिंता करना छोड़ दो। खुद पर विश्वास रखो, अपनी मेहनत पर विश्वास रखो और ईश्वर पर आस्था रखो, तो बहुत जल्द आपको आपके हर सब्र का फल मिलने वाला है। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। ओम साई राम, हर हर महादेव।